हाई गाई वेल्कम बैक टू माई चैनल मेरा नाम है दुष्छंत और आज का माई टॉपिक है आज मैं आपको पांच एसी चीज़े बोता हूँ जिनसे आप जो आपके जो हेर डामेज होता है उसको बहुत हथ तक अवोइड कर सकते हो पॉइंट नमर वन है वेट हैर वेट है वेडिन हो दूसरी चीज़ है हम बाहर निकलते हमें है ही रावना ल लुग चाहिए होता है तो गीले बालों में हम एकदम बाल कारने लग जाते हैं वो चीज़ नहीं करने हैं गीले बाल सबसे ज़्यादा कमज़र होता है अगर आप इस पर कंगा कुछ भी मारोगे ना महाबारची तक्ये के साथ तो वह तक्ये पे भी गीले बाल तूटेंगे बाल कमजोर बहुत जादा हो जाते हैं तो इसलिए टाल ड्राइ करके सोजा करो या फिर सोने से पहले गंटा पहले अगर ठोड़ा टेल वेल लिए आज कल तो गर्मी जादा है तो वह बाल अपने आप जिससे कि कम घीले होंगे तो अब लोड़ाय मारोंगे तो डैमेज भी उसी हिसाब से उतना कम होगा तो हमें कोशिश करनी है गिलेबालों मैं उसको जब आपके बाल गीले है ताल ड्राइ कर लिए उसके बाद ब्लोड़ाय मारा स्टाइलिंग के लिए एगदम से लिए ग बाल तो एक तम बढ़िया कहलेंगे बट आपको थोड़ा सा फील होगा जो आपका जो स्कैल्प है आपका जो माथा हैं अंदर का वो जलने लग जाएगा मैंने काफी वाल किया गलती जब नहीं पता था फिर मैंने सोचे मैं जलता कियो है तो बाल तो एक तो जादा जल जाता काफी महंगे महंगे आते हैं तो इसका एक सिंपल सा तरीका बता हूं मैं एक ओल यूज करता हूं को मैं आपको अगले पॉइंट में बताऊँगाँ बट मेरे पास heat protection भी है sprinkler भी है अब यह जो मैं यूज करता हूं यह है जब मैं इसको sprinkler कहते हैं basically तो जब मैं आपने बा बाल इससे बहुत ज़गा है बट क्या आपके बाल एक्टिन में होते हैं देखो अगर आप रीट प्रोटेक्शन यूज निकर यह डालो गए तो लोग तो आपको बहुत जादे अग्दम पफी पफी आएगा कि आपके बाल एक्दम हेल्दी एकदम शाइन कर रहे हैं बट ए मैं आपको भी तीसरे पॉइंट में बता जूँँगा प्री स्टैलिंग में आप और यूज कर सकते हैं बट ओए थोड़ा से कम यूज करना है और क्या करता है बालों को भारी कर लेता है फिर मेरे बाल तो गुंगना लिए तो गिरने लग जाते हैं तो ऑई कम से कम यूज करना है आपको हीट प्रोटेक्शन में तीसरा पॉइंट है और यह अब यह आजकल के बच्चे जिनके बाल जादा जल्दी सफेद हो रहे हैं उन सब को यह प्राब्म आ रही है अपने चोटे मोटे 15-15 16 16 साल के बाल खराब हो रहे हैं वह बाल क्यूं खराब हो रहे हैं क्य अब आपको यूज करता हूं तो मैंने यह लगा यूज करता हूं यह उस तरह का अईरुएदिक हैर अब इसमें करना क्या होता है फिर जब मैंने इनके बालों में बाल लगवाय तो अभी तुम्हारे बाल सेही है थोड़े बहुत तो सही है ना मतलब पहले जो बेशकर जो यह तो पहले के लोग करते हैं जैसे हमारी माताजी बगएरा मेरे तो मेरे पिट-पिट के तेल लगवाय है इसका इसका इकलोता कारण है कि मेरे बाल अभी तक बचे हुआ है मेरे कॉलोनी में काफी छोड़े बच्चे है उनके बाल लेक तो सफिय दो गए वतलब बाशकल क सबसे बड़ी है बाल सफेद उनों की तूसी टेंशन आती है बाल जाने की बाल बचते ही नहीं है यह प्रॉब्म मेरे बहुत जादा अच्छा है मैं तो इसको फुली रेकमेंड करूंगा क्यूंकि मैं इसको पोस्ट स्टाइलिंग में भी यूज कर लेता हूं इनके चंप करके सोता हूं तो भाई मेरे अभी मेरे बाल मेरा बिजनेस है अगर मैं गंजा हो गया तो तुम लोग मेरी वीडियो नहीं देखोंगा क्या कि पहले तू अपने बाल तो बचा ले तो एक्चल में मैं ऑईलिंग की इंपोर्टेंस जानता हूं मैं हर तीसरे दिन में अपनी चोटी बेनों से अपनी माताजीक से मासी वगरा से चंपी करवा लेता हूं उस तरह के आयूवेदिक हैर ओल से अब आज की मांकेट में हर कोई अपने हैर ओल या हैर प्रोडक्स को आयूवेदिक बोल देता है लेकिन ट्रस्ट करना थोड़ा मुश्किल होता है मैं इस प्र अब यह हर्ब्स मिलना बहुत मुश्किल है इसलिए उस तरह ओल लेके आया है आपके लिए इसमें है आश्वगंदा जो हैर को मजबूत बनाता है और स्ट्रेस रिलीव करता है ब्रिंग राज जो ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करता है प्यास अनियन जो हम सब को पत इतने सारे अमेजिंग इंगरेंट्स होने के बाद भी इट्स वेरी लाइट और नॉन स्टिकी आप हेर वाश करने से एक घंटा पहले इसको यूस करें बेस्ट रिजल्ट के लिए रात को अच्छे से चंपी करके सो जाए वैसे मैं रात को ओई लगना रिकमेंड नहीं करत है बट क्योंकि यह नॉन स्टिकी है और बहुत लाइट है तो आप इसको ओवर नाइट रख सकते हो क्योंकि जो नॉर्मल ऑइल्स होता है वह एकने करियेट करते हैं और वैसे तो यह उस तरह एक मैंस ग्रूमिंग ब्रांड का प्रोड़क्ट है बट इस सेफ तो यूज फ उस तरह के जितने भी प्रोड़क्स हैं वो सारे से पिसी भी प्रोड़क्ट में किसी भी तरह का कोई भी हमफुल केमिकल्स नहीं तो यह ईयौन को दिश्टेशं प्रिपकार्ट एन अमजान पे भी अविलिबल है तो नीचे जाके लिंक चेक करो फॉर्थ पॉइंट है अवोईट फंकी हेर कलर्स फंकी हेर कलर से मेरा मतलब है मतलब टिक्टॉक का जो जमाना होता है लाल पीले काली नीले उल्टे सीधे जाडू ऐसे बाल करा लेते हैं यह को बद बढ़े यह जो कलर ब्याद की सबसेजाद वो करते है सबसेजाद आपके बालों को बत्ते हैं तो ऐसा नहीं करनगा यह आप यह रंकराने की सोच हों भाइं कितना भी बड़ा on the बहुत सारे लोग इस पर टेक्टिंगल फैक्टर्स ले आएंगे कि भाई हम तो ऐसे बाल करते हैं या फिर दानीज गया हैं कि बाल तो दानीज नहीं होते हैं तो दानीज गया हैं किसी अच्छे उन पर जाता था उनका नाम शैद में को या नहीं है इम्रान इंटु यू तड़कते बढ़कते रंग मत कराएं करो और लेट गई आज के लिए बस इतना ही है होप आपको वीडियो पसंद आए पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर चैनल को सब्स्राइब कर देना थाइंक यू सो मुच फर वाचिं दिस वीडियो पर स्टाइलिंग पूरी कर नही करते हैं बाल ऐसे खराब होता है तो टिक टॉक ने मावेनिक करी है सब के बालोगी टिक टॉक ने हैं बहुत बुरी मावेनिक करी है इलाल पीले कला करा के निकलते हैं न कर बालोगो गॉक युक